अगर आप लवली प्रोफेशनल यूनिवरस्टी से डिस्टेंस एजूकेशन ले रहे हैं तो उसके लिए अगर आपने कोई भी अपनी असाइमेंट जो आपको मिलती हैं ऑनलाइन वो अपलोड कैसे करनी हैं वो सार हम आज किस वीडियो में डिस्कस करेंगे तो उसके लिए आपने सबसे पहले क्या करना अपना लॉग इन कर लेना है लॉग इन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा उसके बाद यहां पर डिफेंट मैनियोस बने हैं आप एक्जाम कॉनेक्ट में जाएंगे यहां सीयस समिशन में जाने के बाद देखिए जो आपकी ईस pending show कर रहा है तो मैं यहाँ first link पे click करूँ upload करने के लिए तो यहाँ पर देखे मैं select files पे click करूँगा तो जहाँ मेरी file है मैं वहाँ से इसको location को choose करूँगा और file जो है यहाँ से देखिए assignment 1 as mean assignment 1 dcpa 107 इसको choose करूँगा और देखे जब मैं इसको submit assignment पे click कर रहा हूँ तो इसे ने show कर दिया कि sorry no files to upload please select files ऐसा क्यों हुआ because इसमें जो आपने files upload करनी है वो होगी jpg format में लेकिन मैं यह जो file इसमें upload की यह थी pdf format में तो सबसे बहले हमें इनको pdf format से jpg format में convert करना होगा इसके लिए आप जाएंगे google पे यहां पर लिख दीजिए pdf to jpg तो यहां पर लिखे different websites आ रही हैं किसी भी website के help से कर सकते हैं तो मैं third website के help से कर रहा हूँ इसको convert अपनी pdf file को jpg में तो यहां से आप choose file करेंगे choose file करने के बाद आपकी यहां पर 5MB की होनी चाहिए इससे अबब नहीं होनी चाहिए अगर यह दिखी error वेरा आजए कोई problem नहीं है आप दूसरी websites भी use कर सकते हैं एक बार फिर से मैं इसको refresh कर लेता हूँ आप इसमें कोई भी अपनी pdf file है उसको convert कर सकते हैं लेकिन यह याद रखिए आपकी pdf file में जितने pds होंगे वो single single वहाँ पर display होंगे जब आपकी यहां conversion हो जाएगी और उसके बाद आप उसको download करेंगे और download करने के upload करने का method same है और यहां पर आपको मैं और एक important चीज़ बता दूँ जैसे आपकी file में जो आप यहाँ pdf file convert कर रहे हैं jpg में उसको आपको pages के number देने हैं जैसे page 1, 2, 3 या आगे पीछे मत करियेगा because वहाँ बहाँ सारे बच्चों की assignments upload होती है उनके पास इतना time नहीं होता है को single single बच्चे की देखें तो यहाँ पर यह देखिए file upload हो रही है अगर कोई भी website देखिए इतना time लग रहा है अगर आपकी ना हो error message हो तो आप दूसरी website यूज़ कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया PDF to jpg में जाईए यहाँ पर देखिए और भी website से आप उन website का यूज़ कर सकते हैं और यह आपको process मैं online बता रहा हूँ offline भी आप softwares यूज़ कर सकते हैं तो मैंने यहाँ से assignment चूज़ की आपकी file देखिए upload होगी और यहाँ से आपने convert to jpg में करना है और यहाँ पर आपको बता रहा है कितना time लगेगा और यहाँ पर upload की speed कितनी है यह सारी process होकर आपकी जो file यह convert हो जाएगी तो यहाँ पर यह देखिए यह file convert होगी तो यहाँ पर देख रहेते हैं क्या error आगया तो यहाँ पर एड़वर अब लॉक है तो यहाँ पर देखिए this year यहाँ पर interface है यहाँ पर आपकी file है convert होके show होगी आपने बस इसको download करना है यह थोड़ा सा time लेगी है और आपकी net की speed भी matter करती है कितनी है आपकी net की speed है उसके recording आपकी conversion होगी conversion के बाद आपकी जो file है यहाँ convert होके show होगी now अब देखिए जब आपकी file यहाँ पर convert होके show होगी आप उसको download कर लेंगे और फिर से आप अपने login में जाएंगे यहाँ से आप back आजाएंगे back जाकर यहाँ से आप single single जो आपकी assignment है जैसे यहाँ assignment मुझे पहले one two upload करनी है फिर two करनी है तो आप वहाँ से कर सकते हैं so friends जो process करके देखिए कोई भी आप problem face करते हैं तो comment box में comment कीजेए बाइ इसना ही issue था कि आपकी assignment इसलिए upload नहीं हो रही थी because जो आपकी assignment का format था वो था आपका PDF लेकिन जो आपने format upload करना था वो था आपका jpg format jpg means photo format तो इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा जितने आपकी assignment में pages नहीं upload करिएगा फिलाल फिर भी कोई आप problem face करें तो comment box में comment करके हमें बता सकते हैं so thank you friends for watching this video and for your valuable time